नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं कल के पूछे गए प्रश्न से। कल जो प्रश्न पूछा गया था वह प्रश्न है कि खाड़ी सहयोग परिषद में निम्न में से कौन सा देश शामिल नहीं है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी इराक। अगर हम खाड़ी सहयोग परिषद की बात करें तो इसकी स्थापना 1981 ईस्वी में की गई। फारस की खाड़ी से घिरे देशों का यह एक क्षेत्रीय समूह है। इसके सदस्य देश हैं Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arab और संयुक्त अरब अमीरात। इसका मुख्यालय रियाद में है और इसकी आधिकारिक भाषा अरबी है। यह रहा आज का प्रश्न। प्रश्न है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य से संबंधित सुझाव प्रतिवर्ष कौन देता है? चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, option B NITI Aayog, option C TRIFED, option D NAFED. Comment section में आपके जवाब का हमें इंतजार रहेगा। अब हम बढ़ते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। आज का हमारा जो टॉपिक है उसे लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से, जिसका शीर्षक है the reality of an India at the crossroads, और यह आर्टिकल जीएस पेपर टू के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस आर्टिकल को विस्तार के साथ। इस आर्टिकल का आधार है विभिन्न आधारों पर भारत का आकलन, और भारत के आकलन के लिए जिन आधारों का चयन किया गया है वे आधार हैं भारत की वर्तमान अर्थव्यवस्था की स्थिति, भारत की वर्तमान वैदेशिक संबंध, सरकार की कठोर नीतियां, वर्तमान में चुनाव जीतने के लिए विभिन्न राजनीतिक दलों के द्वारा अपनाए जाने वाले हथकंडे, सरकार के द्वारा सोशल मीडिया पर कार्रवाई से संबंधित कानून और वर्तमान में चल रहा किसानों का प्रदर्शन। अब सवाल यह है कि आखिर यह आकलन क्यों किया जा रहा है? आर्टिकल के अनुसार वर्तमान में इस अनिश्चितता की अवधि में सरकार और आम जनता के बीच आम सहमति में कमी आई है, और यह जो आम सहमति में कमी है इसका कारण है सरकार के द्वारा किया जा रहा एक तरफा संवाद, जिसका अर्थ है कि सरकार केवल अपनी बातों को आम जनता पर थोप रही है। वर्तमान में वैश्विक मीडिया में भारतीय लोकतंत्र में गिरावट से संबंधित खबरें छाई हुई हैं और ये खबरें भारतीय लोकतंत्र में विश्वास करने वाले जो लोग हैं उनके विश्वास को हिलाते हैं, इसीलिए आकलन की आवश्यकता पड़ी है। तो अब हम एक एक आकलन से संबंधित इन आधारों पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले चर्चा करते हैं भारत की वर्तमान अर्थव्यवस्था की स्थिति पर। तो हमें यह पता है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में मंदी की स्थिति है।
और भारतीय अर्थव्यवस्था का प्रदर्शन बड़ी अर्थव्यवस्थाओं की तुलना में अत्यंत खराब है। भारतीय मुद्रा लगातार कमजोर होती जा रही है। इसका अर्थ है कि भारतीय मुद्रा का अवमूल्यन हो रहा है। उदाहरण के रूप में अगर एक डॉलर बराबर पचास रुपए है तो अवमूल्यन का अर्थ है कि एक डॉलर वह हो जा रहा है किसके बराबर, पचास रुपए से ज्यादा, जिसे हम यहां मान लेते हैं एक डॉलर बराबर साठ रुपए। अब देखिए, भारत एक ऐसी अर्थव्यवस्था है जहां घरेलू मुद्रा का ना तो ज्यादा मजबूत होना और ना ही ज्यादा कमजोर होना अच्छा है, क्योंकि अर्थव्यवस्था के लिए निर्यात और आयात दोनों की आवश्यकता है। परंतु रुपए का लगातार कमजोर होना निर्यातकों के लिए लाभदायक हो सकता है, परंतु आयातकों के लिए यह स्थिति लंबे समय तक अच्छी नहीं होती। जबकि प्रमुख मुद्राओं की अगर हम बात करें जैसे कि यूरो, ऑस्ट्रेलियन एवं कनाडाई डॉलर, दक्षिण कोरिया की वॉन और स्विस फ्रैंक, तो इनकी स्थिति काफी मजबूत हुई है। वहीं आर्टिकल में यह बात कही जा रही है कि भारत संरक्षणवाद की नीति की ओर बढ़ रहा है। यह बात इसलिए कही जा रही है क्योंकि कोविड महामारी के दौर में वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला प्रभावित हुई है। इससे निपटने के लिए भारत सरकार के द्वारा आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम को प्रारंभ किया गया। सैद्धांतिक तौर पर यह कार्यक्रम संरक्षणवाद की बात नहीं करता है, परंतु व्यावहारिक स्तर पर जिस प्रकार भारत सरकार द्वारा आयात शुल्क में बढ़ोतरी की गई है वह संरक्षणवाद को ही पुष्ट करता है। सरकार का यह कहना कि इससे घरेलू उद्योग को संरक्षण मिलेगा, वर्तमान वैश्विक परिदृश्य में यह तर्क पारंपरिक बुद्धिमत्ता के विपरीत है। अब हम बात करते हैं दूसरे आधार की, वह है वैदेशिक संबंध। वर्तमान वैदेशिक संबंध की स्थिति कुल मिलाकर चिंताजनक है। वह क्यों? वह इसलिए क्योंकि अगर चीन की बात करें तो चीन का भारत के प्रति जो सकारात्मक सोच है वह अभी भी निष्क्रिय या अकर्मण्य है और एलएसी पर मौजूद गतिरोध के समाधान के पक्ष में कुछ भी नहीं दिखता है, क्योंकि भारत के विदेश मंत्री के अनुसार चीन वास्तविक सीमा रेखा पर भारी संख्या में सेना तैनात करने के लिए पांच अलग-अलग स्पष्टीकरण अभी तक दे चुका है। अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान के साथ संबंध खराब स्थिति में मौजूद है। यह भी बात कही जा रही है कि इससे खराब संबंध नहीं हो सकता है। और ठीक इसी समय चीन ने पाकिस्तान के साथ एक नया सैन्य समझौता किया है।
अगर हम बात करें पश्चिम एशियाई देशों की, तो उनके साथ भारत के संबंध में सकारात्मकता दिख रही है। सतह पर यह जरूर दिख रहा है कि संयुक्त अरब अमीरात और सऊदी अरब के साथ भारत के संबंध बेहतर हैं, परंतु भारत को अपने इन दूरस्थ पश्चिम एशिया के मित्रों के मध्य बेहतर पैठ बनाना अभी बाकी है। और वहीं भविष्य में दो पक्षों में, एक पक्ष जिसमें कि सऊदी अरब, यूएई और मिस्र शामिल हैं और दूसरा पक्ष जिसमें कि तुर्की, कतर और ईरान शामिल हैं, तो इन दोनों पक्षों के मध्य संतुलन स्थापित करने में भारत को कठिनाई हो सकती है। अब हम बात करते हैं तीसरे आधार की, जो है सरकार की कठोर नीतियों से संबंधित। आर्टिकल के अनुसार भारतीय लोकतंत्र की विश्वसनीयता पर न केवल देश के भीतर बल्कि देश के बाहर भी सवाल उठ रहे हैं। अगर सरकार यह दावा करती है कि आतंकवाद की घटना में गिरावट आई है, नक्सल हमलों की संख्या में कमी आई है और उत्तर पूर्व की स्थिति पहले की तुलना में बेहतर हुई है, तो यह बात सही है। परंतु इन सब के बावजूद यह सवाल किया जा रहा है कि क्या भारत में लोकतांत्रिक मूल्य में वृद्धि हो रही है? आखिर इस प्रश्न का क्या कारण है? प्रश्न का कारण यह है कि अनुच्छेद 370 में संशोधन किया गया, जिसके बाद हमें यह पता है कि जम्मू कश्मीर राज्य, जिसे विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था, उसे केंद्र शासित प्रदेश के रूप में बदल दिया गया। अनुच्छेद 370 में संशोधन के बाद कश्मीर के बड़े नेताओं पर पब्लिक सेफ्टी एक्ट के अंतर्गत कार्रवाई की गई। ठीक इस बड़ी घटना के बाद सरकार के द्वारा सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लाया गया और इस एक्ट के विरुद्ध कई जगहों पर प्रदर्शन हुए और यह प्रदर्शन कई बार तो हिंसक रूप को भी धारण कर चुका था। फिर इस वर्ष हम क्या देखते हैं कि जम्मू कश्मीर में डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल का चुनाव कराया गया, लेकिन यह बात कही जा रही है कि यह केंद्र निर्देशित लोकतंत्र की स्थापना का प्रयास है। अब हम बात करते हैं चौथे आधार की, जो है चुनावी जीत। अब चुनाव चाहे वह राज्य विधानमंडल से संबंधित हो, जिला परिषद से संबंधित हो या पंचायत से संबंधित हो, कई बार ऐसा देखा गया है कि यह चुनाव कम और संघर्ष क्षेत्र ज्यादा हो जाता है। कई मामलों में हिंसा के विभिन्न रूपों जैसे कि सांप्रदायिक हिंसा, जातिगत हिंसा और राजनीतिक हिंसा भी देखी गई है। राजनीतिक ध्रुवीकरण तो भारत में पहले से ही मौजूद था, परंतु इन सबके अलावा जो एक नई चीज देखी जा रही है वह है बहुसंख्यक बनाम अल्पसंख्यक का मामला।
और वर्तमान चुनाव में बहुसंख्यक बनाम अल्पसंख्यक यह मुद्दा चुनाव जीतने का एक बड़ा मंत्र बन चुका है, जिसका ताजा उदाहरण है ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का चुनाव। ये मुद्दे भले ही चुनाव में जीत दिला सकते हैं, परंतु यह लोकतांत्रिक मूल्यों के समक्ष एक जबरदस्त चुनौती है, या यूं कहें कि लोकतांत्रिक मूल्यों को इससे खतरा है। आर्टिकल में आगे यह बात कही जा रही है कि लोकतांत्रिक मूल्यों को चुनौती केवल चुनाव के वर्तमान तरीके से नहीं मिल रहा है, बल्कि राज्य सरकारों के द्वारा बनाए गए कानूनों से भी लोकतांत्रिक मूल्यों को चुनौती मिल रही है। उदाहरण देखिए, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा गैर कानूनी धर्मांतरण पर रोक से संबंधित एक अध्यादेश लाया गया है। यह जो गैर कानूनी धर्मांतरण पर रोक इस शब्द का प्रयोग किया गया है, तो इसके लिए एक बड़ा प्रचलित शब्द है, वह है लव जिहाद। तो आसान भाषा में लव जिहाद को रोकने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा एक अध्यादेश को लाया गया है। अब यहां पर देखिए, बात यह है कि यह अध्यादेश तब लाया गया है जबकि न्यायिक निर्णय द्वारा यह बात कही गई है कि दो व्यक्ति अपनी पसंद का विवाह करने के लिए स्वतंत्र हैं, जिसमें यह बात नहीं देखी जाएगी कि वे किस धर्म, किस जाति और किस नस्ल से आते हैं। इसके अलावा जेल में बंद राजनीतिक कैदियों के साथ जिस प्रकार का बर्ताव किया जा रहा है वह भी लोकतांत्रिक मूल्यों के विपरीत है। उदाहरण है फादर स्टेन स्वामी का मामला। फादर स्टेन स्वामी, जिन्हें पार्किंसन की बीमारी है, इन्हें नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने भीमा कोरेगांव मामले में गिरफ्तार किया है। ये ट्राइबल राइट्स एक्टिविस्ट हैं। जेल में इन्होंने स्ट्रॉ सीपर की मांग की क्योंकि इन्हें हाथ से खाने में दिक्कत होती है। काफी मशक्कत और कोर्ट के आदेश पर ही इन्हें यह सामान उपलब्ध करवाया गया। तो राजनीतिक कैदियों के प्रति इस तरह के समान व्यवहार के कई उदाहरण मौजूद हैं और ये वैसे राजनीतिक कैदी हैं जिन्होंने वर्तमान सरकार के आदेश और उनकी नीतियों का विरोध किया है और उनके लिए एक और भी संज्ञा है, वह संज्ञा है अर्बन नक्सल की। बात करते हैं अगले आकलन के आधार की, जो है सोशल मीडिया पर कार्रवाई से संबंधित। आर्टिकल यह कहता है कि भारत उन देशों में शामिल नहीं है जिन्हें गलत सूचना से सबसे बड़ा खतरा है, परंतु फेक न्यूज पर लगाम लगाने के मकसद से भारत के द्वारा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के विरुद्ध कठोर कार्रवाई से संबंधित कानून का निर्माण किया जा रहा है, जिसका ताजा उदाहरण है केरल सरकार का नया अध्यादेश। केरल सरकार ने केरल पुलिस कानून में संशोधन कर धारा 118 ए को शामिल किया।
जिसमें सोशल मीडिया पोस्ट से संबंधित अपराध पर जेल की सजा का प्रावधान किया गया और इसमें पुलिस को विवेकाधीन शक्तियां दी गई। हालांकि काफी हो हल्ला के बाद इस अध्यादेश को केरल सरकार ने वापस ले लिया। वापस तो ले लिया, परंतु भविष्य में ऐसा कानून नहीं बनेगा यह बात नहीं कही जा सकती। बात करते हैं अपने अगले और अंतिम आधार की, और वह संबंधित है किसानों के प्रदर्शन से। हमें यह पता है कि नए कृषि अधिनियम से संबंधित किसानों का प्रदर्शन अब दिल्ली तक आ पहुंचा है। देखिए कौन सही है, प्रदर्शन का स्वरूप कितना राजनीतिक है और देश सहित विदेशों से प्रदर्शन को किनका समर्थन मिल रहा है, इन सबसे अलग यह तथ्य महत्वपूर्ण है कि कानून निर्माण के समय संबंधित पक्ष मतलब कि किसान के साथ सरकार को वार्ता करनी थी, क्योंकि यह लोकतांत्रिक प्रक्रिया का एक हिस्सा है। और अगर इस प्रक्रिया का पालन नहीं किया जाता है तो यह शासन की अधिनायकवादी प्रकृति का परिचायक है, ना कि लोकतांत्रिक शासन की प्रकृति का। तो इस प्रकार इस वीडियो में हमने भारत के वर्तमान परिदृश्य में लोकतांत्रिक मूल्यों के समक्ष मौजूद चुनौतियों पर चर्चा की। अब इससे संबंधित एक प्रश्न प्रश्न है कि भारतीय लोकतांत्रिक मूल्यों को वर्तमान में मिल रही विभिन्न चुनौतियों का वर्णन करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.